Reasoned, reasoned, R E S O N E D, reasoned यानी past tense and past participle of reason. तो इसका अर्थ हुआ तर्क करना, बहस करना, सिद्धांत लाना, समझाना, परिणाम निकालना, सोच विचार करना, विचार करना या दलील करना। इसको इन सेंटेंसेज में थोड़ा और अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। जैसे the right has reasoned the way it always does. The right has reasoned the way it always does, यानी कि दक्षिणपंथी ने हमेशा की तरह ही तर्क दिया है। I reasoned from his silence that he was unhappy. I reasoned from his silence that he was unhappy, यानी कि मैं उसकी चुप्पी से समझा कि वह दुखी था। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपनी इंग्लिश को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए चैनल के होम पेज पर हज़ारों वीडियो है जिन्हें जाकर आप देख सकते हैं।